हेलो एब्रीवन वेल्कम टू दी नीवर्ड विथाइटियन थिंकिंग तो हम जी मेंस की कोश्चन लिए हुई है आपकी एक्जाम आने वाले अपरेल में ठीक है तो मैं टूदी कोश्चन चलूंगा मतलब कोश्चन बताऊंगा उसके थूरू कॉंसेप्ट रिखाऊंगा ता पाकी हम आवा कोश्चन को सॉल्व करते हैं देखो पहले इस टिप में हमारा क्या गीविन था एक स्ट्रॉंग नुक्लियोफाइल है दिख रहा है साइनाइड है एने सियन तो यह क्या करेगा साइनाइड यहां से यह एसन टू रिएक्शन कराएगा ठीक है यह साइनाइड तो इताल दना चाहेज़ा तो इससे बाहर निकालने के लिए क्लिए साइनाइड यहां इस पोजिशन पर क्यांत्ति को यूकि यह और यह नेगिटीव पोजिटिव पर क्या तरह यहां अटाय किया और यह लीविंग गूरुप की तरह बाहर निकल गया ठीक है सीधे सीधे समझों यह लीविंग गूरुप तरह बाहर निकल गया तो तो दिखो यहां पे क्या होगे साइनाइड आ गया ठीक है दिगर आपको हाँ साइनाइड को हमने ओपिन करके लिख दिया यह सी एन जो था न यहाँ पर गया इसको ऐसे तो लिखते हैं सी ट्रीपल बॉन ठीक है न तो यह हो गया अब देखो अगली इस टिप में हमारे काईगी विए था बेस ओ यह एक बेस से क्या है यह बेस का काम क्या होता है यह बेस मतलब उसका काम है दुनिया में हromagnetे वाले है यह मी पूरा पढ़ा रखा है बेसिक जी पूरा एडवांस तक पढ़ा है अच्छे से एक एक बात समझ में आगे अगर डाउट हो तो वहाँ पर देखा है तो यह हाइडूजन मोस्ट से स्बीक है ठीक है अब यह बेस क्या करेगा इसे हाइडूजन को आके यहाँ पर खाएगा यह खा लिए इसको देखो यहां पर टैक कर लिए तो अब जैसे इसे खाएगा तो यह प्लस लेके निकल जाएगा और यहां पर क्या बनेगा क्या बनेगा माइनस आ जाएगे नेगिटिव चार्ज आएगा ठीक है ना देखो अगली स्टिप में हमारा क्या गीविन था साइक् नाम गीविन था इसका साइक्लोहेक्जेनोन किटोन है ना यह फंस्टनल ग्रूप क्या होता है किटोन तो इसको यह भी आद रख लेना पता लगा नाम दे दिया आपको इस्ट्रक्षर पर नाना ही नहीं है तो तो यहां पे एलडॉल टाइप सी रियेक्शन हो जाएगी ए यह नेगटिव चार्ज है इसको चाहिए पॉजिटिव तो यह एलेक्ट्रोफिलिक सेंटर है क्यों एलेक्ट्रोफिलिक सेंटर है हमेशा रख लो कार्बोनिल ग्रूप कहीं पर होता है तो कार्बन एलेक्ट्रोफिलिक सेंटर होता है ऑक्सिजन पर नेगटिव होता है ठी ऐसे impeachment हुआ अब देखो जैसे open हुआ तो क्या हुज जाएगा देखो मैं यहां पे आपको ह लिक्ट करते हों ओ सीять झी डिख़े रहा है यहां आप देखो उसके बाद हमने क्या किया modes यहां पर यहां पर मारे था बना देते हैं और यहां पर हमारा क्या आएगा यहां पर आएगा यहां पर आखसीजन था और यह बॉंड ऐसे उपन हुआ था यहां पर नेगटिव आएगा तो यह वरक अप समझ में आजाएगा कोई भी इस पेसिजन हमेशा अंचार्ज हो गया इसलिए यह बन गया बात समझ में आई आपको कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए अब देखो अगले इस टिप में हमारा क्या इस तु निकिल तो यह क्या कर देगा रिडक्शन कर देगा किसका यहां पर अंचार्ज कर देगा हमेशा आयद रख लो इस टू निकिल तो बस कुछ नहीं करना था यह हमारा क्योश्चन हो गया आपका ठीक है ओ सी एस त्री और यहां पर हमारा इसको क्या सी एस टू और एस टू में चेंज कर दिया ठीक है अब देखो और बागी जो यह ऐसे शिक्स सक्सें मुझसे पूछ सकते हो ठीक है और बेस्ट वन कोश्चन का प्लेलिस्ट है आप वहां पर देख लेना बहुत सारे कोश्चन है ट्रीक और टिप्स का प्लेलिस्ट है उसे देख लेना आपके मैक्सिमिम कोश्चन 15 मिनट में सारे कोश्चन सावल हो जाएंगी जेमिस क एक टॉपिक की दूसे भी देख लेना कुछ डाउट होत पूछ लेना ठीक है ओके दोस्तों थेंक यू